अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, मैं हूँ आयशा। फ्रेंड्स, आज हम न्यू व्लॉग के साथ स्टार्ट करते हैं। अल्लाह के बाबरकत नाम से। सबसे पहले ये देखिए, यहाँ पे मैंने ऑयल डाला था आधा कप कढ़ाई में, और फिर मैं इसे प्री हीट करके इसमें प्याज और लहसुन को जो है मैंने डाला है। लहसुन का मैंने एक जो पूरे वो बंच होता है ना, वो लेकर उसे काट लिया था और दो मीडियम साइज़ के प्याज लेकर इनको मैं सौते करूँगी। सौते करने के बाद जो है ना, इनको निकाल के मतलब सौते से मुराद लाइट गोल्डन होने चाहिए। आपने डार्क नहीं करने, बहुत ज़्यादा ब्राउन नहीं करने। जिस तरह से सालन में हम ग्रेवी के लिए यूज़ करते हैं ना, इस तरह का बनाएंगे, क्योंकि आज मैं आलू गोश्त बनाऊंगी। थोड़ा रस मिसा सा होता है ना, जैसे गाढ़ी गाढ़ी ग्रेवी वाला, वो वाला मैं आलू गोश्त बनाऊंगी। तो यहाँ पे मैं प्याज को थोड़ा सा ब्राउन करूँगी, बिल्कुल लाइट सा, सौते से थोड़ा सा ज़्यादा, और फिर मैं इसे निकाल कर टमाटर हरी मिर्चें डाल के ना ब्लेंड करूँगी। तो फ्रेंड, मुझे आप भी बताइएगा कि आप किस तरह से बनाते हैं, आ, इस मेथड से आप आलू गोश्त बनाते हैं, आपको इंशाल्लाह ज़रूर मज़ा आएगा। अगर आप इस तरह से आलू गोश्त बनाते हैं तो आपको एक न्यू रेसिपी भी मिल जाएगी और आपको मज़ा भी आएगा कि आलू गोश्त इस तरीके से भी बनते हैं। ये देखिए, यहाँ पर जो है ना, मैं आलू और प्याज को जो आलू कह रही हूँ, यहाँ पर प्याज को और लहसुन को जो है ना वो मैं निकाल रही हूँ और इसको थोड़ा ठंडा करके टमाटर हरी मिर्चें डाल के जो है ना मैं इसको पीस लूँगी। इसमें मैं अदरक यूज़ नहीं किया क्योंकि अदरक की इसमें कोई ख़ास ज़रूरत नहीं होती, क्योंकि ग्रेवी में ना लहसुन थोड़ा ज़्यादा मैं डालती हूँ, तो लहसुन का पूरा मैंने बंच डाला है, अदरक मैं इसमें नहीं डाला। प्याज, लहसुन, टमाटर, हरी मिर्चों को जो है ना मैं पीस लूँगी अच्छे से, ब्लेंडर में डाल के थोड़ा सा पानी डालूँगी। फ्लेम मैंने यहाँ पर ऑफ़ कर लिया था और मैंने पीस कर देखे लेकर आ गई हूँ। और तो फिर फ्लेम ऑन किया। फ्लेम ऑन करके अभी जो पिसा हुआ अदरक लहसुन है वो मैं इसमें शामिल कर दूँगी। बहुत गाढ़ा पेस्ट बनाया मैंने, लिक्विड ही नहीं बनाया, क्योंकि जब हम भूनेंगे ना तो अच्छे से ये भुनेगा, मसाले डालेंगे इसमें, नमक, मिर्च, हल्दी, गरम मसाला, सूखा धनिया। तो मैं अभी गरम मसाला तो एंड में डालती हूँ। मैंने इसको बस सारा निकाल लिया था, ज़रा सा पानी डाल दिया था इसमें जग में, और फिर मैंने इसको जो है ना, ये देखिए बहुत ठीक है, पतला नहीं किया मैंने इसको। अब मैं इसको अच्छी तरह ऑयल के साथ ना भून लूँगी, ताकि जो एक इसकी स्मेल होती है ना वो बिल्कुल ही ख़त्म हो जाएगी और इस तरह सालन का कलर भी डार्क नहीं आएगा और जो ग्रेवी अच्छी सी बनेगी और भुन भी अच्छे तरीके से जाएगा। तो बस थोड़ा सा मैं इसको भूना था यहाँ पर और फिर मसाले डाल दिए थे। आ, ये देखिए, सूखा धनिया और ज़ीरा को एक साथ पीस लिया था, नमक, हल्दी और लाल मिर्च का पाउडर डाला।
कलर मुझे वो नहीं चाहिए था, इसका बहुत ज़्यादा लाल नहीं चाहिए था तो मैंने इसमें जो है ना वो नहीं शामिल की। कश्मीरी लाल मिर्च नहीं, जो रेगुलर लाल मिर्च का पाउडर होता है ना तेज़ वाला, वो मैंने इसमें जो है ना वो डाला था और मैंने इसे जो है ना अच्छे से मिक्स यानी मिक्स करके भूनना स्टार्ट कर दिया था। भून के फिर मैं इसमें चिकन डालूँगी। अभी देखिए मसाला थोड़ा भुन गया, ऑयल ऊपर आना स्टार्ट हो गया। देखिए अब जो ऑयल निकल आया तो फिर इसमें चिकन शामिल कर देंगे। चिकन को जो है वो भी इसी के साथ अच्छी तरह भूनेंगे। और इसको भूनने के बाद जो है फिर इसमें चिकन भूनूँगी। चिकन का थोड़ा मतलब जो बिल्कुल कलर होता है वो चेंज हो जाएगा, मसाले के साथ भुन जाएगी तो फिर इसमें जो है ना आलू शामिल करेंगे। तो फ्रेंड मुझे भी, आप भी अपनी रेसिपी ज़रूर बताइएगा किस तरह से आप बनाते हैं और मुझे बताइएगा आप मुझे कहाँ कहाँ से मतलब देख रहे हैं, किस किस शहर से। तो मेरी ये थोड़ी मॉरल सपोर्ट भी होगी, मज़ीद अच्छी वीडियोस बनाऊंगी, मज़ीद अच्छी अच्छी रेसिपीज़ लेकर आऊँगी, व्लॉग्स लेकर आऊँगी। औरतों का बस एक ही काम होता है, आज क्या पकाएं, आज क्या पकाएं। तो यहाँ पर मैंने थोड़ा सा कैमरे को क्लोज़ कर लिया था ताकि आपको अच्छे से जो है ना शो हो के किस तरह से बन रहा है, क्या है। तो फिर मैंने इसमें ये देखे आलू शामिल कर दिए। शायद मैंने कैमरा सही किया, सेट किया और उसके बाद मैंने आलू शामिल कर दिए और वीडियो नहीं बन सकी ना इसकी थोड़ी सी, बट इसी स्टेज पे मैंने अभी अब भुना था ना उसके साथ ही आलू शामिल किए थे। आलू के साथ थोड़ा सा भूनूंगी और फिर मैं इसमें जो है ना पानी शामिल कर दूँगी। एक से डेढ़ कप मैंने पानी शामिल किया है, दो कप, इससे ज़्यादा पानी नहीं, क्योंकि गाढ़े ग्रेवी वाला मैं बना रही हूँ ना, कोरमा स्टाइल जो होता है। लेकिन मैं कौरमे का नाम नहीं दूँगी, बस इसका फ्लेवर अलग होता है, क्योंकि इसको जो लहसुन है ना वो मैं प्याज के साथ ही पीसती हूँ तो लहसुन अलग है। वहाँ पर मैंने भून के पानी डाला, ये देखिए ये पक रहा है। तो अब मैं साथ के साथ जो है ना आटा गूंदने लगी हूँ, ताकि Raat ka khana बना रही थी तो मैंने कहा आटा भी गूंद लूँ, तो साथ के साथ जो है ना रोटी भी बन जाएगी। यहाँ पर मैंने आटा गूंदते गूंदते साथ में जो है मैंने कहा चलो एक क्लिप अच्छा सा इसका भी ऐड हो जाएगा। बस अभी जो है रमज़ान की तैयारियाँ चल रही हैं, तो किसी दिन इंशाल्लाह आपको रमज़ान का व्लॉग दूंगी, किचन का पूरा ना, किस तरह से किचन को मेंटेन करते हैं, किस तरह से हम अपने किचन की बिल्कुल रमज़ान से पहले की सफाई है, तो उसका भी मैं व्लॉग इंशाल्लाह बनाऊंगी, वो भी आपके साथ शेयर करूँगी। यहाँ पर मैं देख रही थी कि आ, मतलब सालन को चेक कर रही थी, आलू गल गए, क्योंकि चिकन तो आपको पता है जल्दी बन जाता है, जल्दी पक जाता है। तो बस मैंने आलू को चेक किया है कि ये गल गए हैं और ग्रेवी का टेक्सचर चेक किया है कितनी चाहिए। मैं हल्की फ्लेम पर इसे थोड़ा सा बंद करूँगी, रखूँगी ताकि ऑयल जो है वो सारा ऊपर आ जाए। बट मैंने इतना ऑयल डाला नहीं था, बहुत हल्का सा ऑयल आएगा कि मैं ज़्यादा हैवी नहीं। ये देखें गरम मसाला भी मैं इस स्टेज पर इसमें गरम मसाला शामिल किया और इसको हल्की फ्लेम पर साइड पर रख के यहाँ पर मैं रोटियाँ बनाना स्टार्ट कर दी हैं। तो मैं अब बनाऊँगी रोटियाँ।
रोटियाँ बना के फिर उसके बाद जो है सर्व करेंगे इंशाल्लाह। तो अगर इसी तरह से व्लॉगिंग मैं करती रहूँगी, आपको पसंद आती रहेगी तो मैं एडिशनल चीज़ें साथ करती जाऊँगी। तो इंशाल्लाह आपको भी मज़ा आएगा। और थोड़ा ये कि चैनल पर ज़्यादा हो ना मतलब लोग ज़्यादा हों तो बंदे को वो बहुत होता है कि करे, लेकिन अभी भी मैं मेहनत कर रही हूँ इंशाल्लाह, क्योंकि आपको पता है थोड़े से ही बहुत सारा काम जो है होता है। क्वालिटी पर मैंने काफ़ी करूँगी कि अच्छी वीडियोस की क्वालिटी बनाऊँ, अच्छे से करूँ। और आप भी बस मुझे लाइक करें, सब्सक्राइब करें, क्योंकि कोई भी देखे इतनी मेहनत अगर करता है, वीडियो बनाता है तो ऐसे ही तो नहीं बनाता। हर बंदे का मतलब नीड होती है कुछ की। पहले मैं जॉब करती थी, फिर मैंने जॉब छोड़ दी, तो मुझे घर बैठी हुई थी, तो मैंने कहा क्यों ना मैं जो है इसको कुकिंग चैनल को लेकर चलूँ। कुकिंग चैनल से फिर माइंड थोड़ा सा हुआ कि व्लॉगिंग करना स्टार्ट करते हैं। तो बस अब इंशाल्लाह साथ साथ जो है ना मैं daily routine लाइफ की जो व्लॉगिंग है वो स्टार्ट करूँगी। जो भी लाइफ की चीज़ें हैं, बातें हैं, अप्स डाउन्स हैं, वो आपके साथ शेयर करूँगी। अपनी लाइफ आपके साथ शेयर करूँगी। इस तरह से जो है आपको मेरे बारे में बहुत सारी चीज़ें आप भी मुझसे अपनी शेयर कीजिएगा, ज़रूर मुझे कमेंट्स कीजिए, मुझे बताइए। और मुझे बताइए मुझे मज़ीद ग्रो करने के लिए चैनल को क्या क्या करना चाहिए, क्या मैं ऐसी आ, मतलब चीज़ें करूँ, क्या क्या कमियाँ हैं जो मेरे व्लॉग्स में, मेरी रेसिपीज़ में हैं जिनको मैं कवर करूँ, तो मैं जो इसको कंट्रोल करूँ तो मुझे मेरा चैनल अच्छे से ग्रो करे, मेरी वीडियोस की क्वालिटीज़ अच्छी बने। तो इसी तरह होता है क्योंकि बहन भाइयों का सपोर्ट होता है तो बंदा ज़रा जल्दी से मूव कर जाता है, जल्दी कामयाब हो जाता है। तो बस आप लोग मेरी फैमिली हैं, मेरी व्लॉगिंग में मेरे साथ है, तो आप लोग मुझे ज़रूर सपोर्ट करें कि मैं ऐसे किस तरह से जो है आगे बढ़ूँ और किस तरह से मैं अपनी वीडियोस को मज़ीद जो है सक्सेसफुल करने की तरफ आऊँ। तो मुझे इंतज़ार रहेगा कमेंट्स में कि आप मुझे इस बारे में ज़रूर गाइड करेंगे, जो कमियाँ रह गई हैं, जो मैं चीज़ें नहीं कर पा रही, मैं उनको मज़ीद अच्छा कर सकूँ। तो बस यहाँ पे रोटी बन गई थी, ये एक रोटी थी, तो मैंने कहा इसको भी साथ के साथ जो है मैंने चीज़ें समेट दी थी यहाँ से बना के, फिर इसके बाद इंशाल्लाह सर्व करेंगे। क्योंकि घर में तो कुकिंग करके तो यही होता है, और मुझे बहुत साथ के साथ चीज़ें समेटने की करने की आदत है, और मेरी कुकिंग भी बहुत कम टाइम में होती है, बस इतनी टाइम में जितना टाइम होता है किचन में खड़े हुए और आधे से एक घंटे में जितनी भी ज़्यादा चीज़ें बनानी हो बनाकर साइड पर हो जाओ। तो बस यहाँ पर आ, उसका प्लग मेरे पास है या नहीं जो बर्तन पकड़ने के लिए होता है ना टूल, वो मेरे पास है, लेकिन उससे तवा कभी नहीं पकड़ता। और तवा मेरे पास ये वाला है जिसका वो नहीं है, हैंडल नहीं है। तो बस मैंने ये एक प्लास रखा हुआ है यहाँ पर, इसके साथ जो है ना मैं तवे को हटा लेती हूँ कि कपड़ा को उससे करूँ ना तो वो जलता है, तो इसलिए जो है मैं उससे तो नहीं करती। बस एक मैंने किचन टूल्स में रखा हुआ है, ये मेरा वो उसका नहीं है कि मतलब दूसरे यूज़ का नहीं है, बस ये किचन में रखा हुआ है तवे के लिए, या कोई ऐसी चीज़ स्टील वगैरह की जो ज़्यादा हॉट होती है वो मैं इससे पकड़ लेती हूँ, जो फ्लेम के करीब जाना हो, वरना तो मेरे पास ग्लव्स वगैरह हैं, मैं उनको यूज़ करती हूँ। बस यहाँ पे रोटी बन गई थी, मेरा ख्याल हॉट पॉट वगैरह में मैं कर रही हूँ, रोटी रख रही थी, चीज़ें साथ समेट रही थी। तो अभी मैं सालन को चेक करूँगी कि बन गया या मतलब फ्लेम पर रखा था, हल्का सा ऑयल निकलेगा। तो ये देखें बस यहाँ पर हो गया। अब मैं सालन को नहीं है ना।